कभी-कभी ड्रीम में कुछ लोगों को डर लगता है, इतना डर लगता है, इतने घबरा जाते हैं कि नींद में जाने से डरने लगते हैं। जैसे आप जागृत अवस्था से निद्रा देवी के घर जाते हैं, वो जो बीच का एक वक्त है आपका निद्रा देवी के घर में जाने का, जागृत अवस्था से उठने का बीच का टाइम ऐसा है, पहले दो चार मिनट तो आपको पता होता है, बाद में पता नहीं चलता जब नींद आ जाती है। तो आप अपने इष्ट का स्मरण करते करते जाएं, आपने, आप अपने guru के मंत्र का जाप करते करते जाएं। आप देखेंगे जैसे ही आप निद्रावस्था में जाते हैं, धीरे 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 आपकी पूर्ण रात्रि मंत्रमयी रात्रि हो जाती है, माँ की रात्रि हो जाती है, माँ के चरणों में भगवान के चरणों की रात्रि हो जाती है। फिर जहाँ माँ की शक्ति है वहाँ तो आपको डर नहीं लगेगा। पर इसको करने में थोड़ा टाइम लगेगा, प्रैक्टिस करने में। सबसे अच्छी स्थिति है कि आपका बिस्तर बिल्कुल क्लीन होना चाहिए, साफ होना चाहिए। और आप निद्रा देवी के घर में भी ऐसे ही जाएं जैसे बहुत किसी पवित्र कार्य के लिए जा रहे हैं, क्योंकि नींद भी जो भगवान ने बनाई है उसकी शक्ति की कृपा है, उसकी शक्ति की कृपा के बिना नींद नहीं आती है। और आप रिलैक्स हो के सोएं, अच्छी तरह सोएं, अच्छी नींद हो, इस ये भी इसी स्थिति से होगा। और जो आपको जैसे ड्रीम इससे बंद हो जाएंगे, फिर भी ड्रीम तंग करें तो थोड़ी सी फटकड़ी के दो पीस ले लें, उनको लाल कपड़े में बांध लें। लाल कपड़े में बांध करके भैरव जी का एक मंत्र है आपको दे रहा हूँ, उस फटकड़ी के ऊपर कम से कम दो माला और दो माला दोनों फटकड़ी के ऊपर पीस के ऊपर करके लाल कपड़े में बांध दें। उसको फिर आप अपने गद्दे के नीचे रख लें, लेफ्ट साइड में भी राइट साइड में भी। और इस फिटकड़ी को हर दो महीने के बाद चेंज करते रहें तो आप भूल जाएंगे कि आप स्वप्न में डरते थे, आपको स्वप्न में भय होता था। मंत्र है हरीम बटुकाय आप दुदारनाय कुरु कुरु बटुकाय हरीम ओम स्वाहा। आप जब भी कभी इंडिया जाएं या इंडिया में रहते हो तो भैरव जी के मंदिर रविवार के दिन, सैटरडे के दिन जाने की कोशिश करें। वहाँ पे भैरव जी के चरणों में जो प्रसाद चढ़ता है उस प्रसाद को चढ़ाएं। उसके साथ में अमृति फूल और कपूर के साथ लौंग जरूर जलाएं। आप देखेंगे कि ऐसा करने से आपको बहुत बहुत लाभ हो रहा है। भगवान करे, ईश्वर करे आपको लाभ हो, आप आगे बढ़ें, तरक्की करें। इसी के साथ इजाज़त लेता हूँ। जय माता दी।